Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे H P L T TET practice set तीन के बारे में, ठीक है ना। इससे पहले हमने दो प्रैक्टिस सेट को डिस्कस करा है या दो वीडियोस को डिस्कस करा है। अगर अभी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो आप उन्हें भी देख सकते हो। वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, अर्थात प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ पर जाकर आप उन्हीं सभी वीडियो को देख सकते हो और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उनका लिंक दे दिया गया है। इसी के साथ अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हो, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, ठीक है। वहाँ पर मैं ये सभी पीडीएफ को पीडीएफ आपको सेंड कर देता हूँ। इसके पश्चात हमारी टीम के द्वारा LT TET, LT commission और पीजीटी हिंदी के लिए कोर्स लॉन्च कर दिए गए हैं। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो आप संपर्क कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है सारा प्रोसीजर। संपर्क करने के लिए यहाँ पर नंबर दे दिया गया है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इस नंबर पर संपर्क अवश्य करिएगा। तो चलिए करते हैं आज की वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर पहला प्रश्न पूछा गया है, स्वर ध्वनि का प्रकार गलत है। तो बताना है यहाँ पर स्वर ध्वनि के कुछ विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक गलत होगा, उसका हमने चयन करना है, वो कौन सा होगा। विकल्प में है दीर्घ, प्लुत, ह्रस्व या यण। तो यहाँ पर जो गलत विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी, यण स्वर ध्वनि का प्रकार नहीं होता है। क्या है? जो यण होता है ये स्वर ध्वनि का प्रकार नहीं होता है। बाकी दीर्घ, प्लुत और ह्रस्व ये तीनों ही स्वर ध्वनि के प्रकार होते हैं। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या है दो, इसमें पूछा गया है खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है। विकल्प में है कौरबी, सरहिंदी, ए और बी दोनों या नाग भाषा। तो आपने सही विकल्प का चयन करना है। यहाँ पर क्या आएगा? तो यहाँ पर जो दूसरे का सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, कौरबी और सरहिंदी खड़ी बोली के दूसरे नाम हैं। आपने कमेंट बॉक्स में सभी प्रश्नों का उत्तर देना है, ठीक है ना, मेरे उत्तर देने से पहले। इससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको पता भी चलेगा आपको कितनी आवश्यकता है अब प्रैक्टिस करने की, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन, घर जमाई संगठनात्मक आधार पर कैसा शब्द है। विकल्प में है यौगिक, योगरूढ़, रूढ़ या उपयोगात्मक। तो बताना है सही विकल्प कौन होगा तीन का। तो सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, जो घर जमाई है यह यौगिक शब्द के तौर पर जाना जाता है। अगला प्रश्न है चार, उ उ का उच्चारण स्थान क्या है। बहुत अच्छा और सिंपल सा प्रश्न है ये वाला। विकल्प में है कंठ्य, तालव्य, दंत्य या ओष्ठ। तो चलिए सही विकल्प बताइए क्या आएगा यहाँ पर।
तो जो चौथे का सही विकल्प यहाँ पर आएगा तो वो आएगा विकल्प डी, ओष्ठ। अर्थात जब हम उ उ का उच्चारण करते हैं उस समय हमारे होठों या ओठ में किसी प्रकार की आकृति बन जाती है तो उसे ओष्ठ कहा जाता है। सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है पांच, निम्न में से पुल्लिंग शब्द का चयन कीजिए। विकल्प में है बृहस्पति, टोली, सोसाइटी या कंपनी। तो बताइए पांचवें का सही विकल्प क्या होगा? तो जो पांचवें का सही विकल्प हो जाएगा तो वो होगा विकल्प ए, बृहस्पति, यह पुल्लिंग शब्द होगा। बाकी टोली, सोसाइटी और कंपनी ये तीनों ही स्त्रीलिंग शब्द होंगे, इसका भी ध्यान रखना आपने। देखिए एक ही प्रश्न में आपके चार प्रश्न बन जाते हैं। अगला प्रश्न है छः, इसमें पूछा गया आपसे, जाके प्रिय ना राम बदेही पंक्ति किस कवि की है? बहुत अच्छी और आसान पंक्ति है। विकल्प में है सूरदास, तुलसीदास, बिहारी या मीराबाई। तो जो विकल्प के सभी कवि हैं या विद्वान हैं ये सभी भक्ति काल से संबंध रखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए विकल्प का सही उत्तर बताइए क्या होगा यहाँ पर। तो जो जाके प्रिय ना राम बदेही है तो ये पंक्ति हो जाएगी तुलसीदास जी की। बी यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा छः का। इसके पश्चात आपसे कुछ प्रश्न पूछूंगा, इन सभी का उत्तर आपने देना है। जितने भी प्रश्नों का उत्तर मैं पूछता हूँ सभी को उनके उत्तर देने हैं, क्योंकि इससे आपका एक तो रिवीजन होगा और दूसरा आपको पता चलेगा कि ये सही विकल्प हो जाएंगे। आगे से आपको ये याद रहेंगे जितने भी प्रश्न पूछता हूँ। प्रश्न ये होगा, देखिए जो बिहारी है इनकी एक रचना का नाम बताना है। चलिए मैं बता देता हूँ। तो जो बिहारी है, बिहारी की एक रचना है बिहारी सतसई। तो इसमें आपने बताना है कितने बिहारी सतसई में बिहारी ने कितने दोहों को प्रयोग किया गया है, अर्थात इसमें जो इनकी रचना है बिहारी सतसई, इसमें कुल कितने दोहे संकलित हैं, ये आपने बताना है, ठीक है ना। ये भी आपको थोड़ी सी हिंट दे देता हूँ, सात सौ के आसपास है। अब एग्जैक्ट आपने बताना है, ठीक है, कितने होंगे। उसके पश्चात आपका अगला प्रश्न होगा, जो सूरदास हैं ये किस प्रकार की भक्ति को प्रयोग में लाते थे। इसके पश्चात अगला प्रश्न होगा, तुलसीदास जी की भक्ति भी बतानी है आपने। और चौथा प्रश्न ये हो जाएगा कि मीराबाई की भक्ति भी आपने बतानी है, इनकी भक्ति क्या क्या होंगी। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। सातवां पूछा गया है, जगदीश शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। तो बताइए जगदीश शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा। विकल्प चार आपके समक्ष दिए गए हैं यहाँ पर। तो सातवें का जो सही विकल्प हो जाएगा, तो सातवें का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प डी, जगत जमा ईश, ये जगदीश का सही विकल्प हो जाएगा संधि विच्छेद।
अगला प्रश्न आठ, अनामिका किसकी कृति है? विकल्प में है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, रामधारी सिंह दिनकर, मीराबाई या महादेवी वर्मा। तो आठवें का सही विकल्प बताइए क्या आएगा? तो अनामिका हो जाएगी यहाँ पर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की रचना। और इनकी दो और महत्वपूर्ण रचनाएं बता देता हूँ। जो राम की शक्ति पूजा, ये इनकी महत्वपूर्ण रचना है। इसके पश्चात वह तोड़ती पत्थर, जूही की कली और मतवाला पत्र इनके द्वारा निकाला जाता था। अगला प्रश्न है नौवां, इसमें पूछा गया है दया सागर में कौन सा समास है? क्या है जो दया सागर शब्द यहाँ पर दिया गया है, इसमें बताना है कि समास कौन सा होगा। विकल्प में है द्वंद्व, कर्मधारय, बहुव्रीहि या द्विगु। तो नौवें का सही विकल्प बताइए क्या होगा? तो नौवें का सही उत्तर हो जाएगा विकल्प बी, कर्मधारय समास का प्रयोग किया गया है दया सागर में। अगला प्रश्न है यहाँ पर दस, उसके मुख को कोई कमल कोई चंद्र कहता है। क्या है? उसके मुख को कोई कमल और कोई चंद्र कहता है। तो यहाँ पर कौन सा अलंकार प्रयोग में लाया गया है? विकल्प में है भ्रांतिमान, संदेह, उल्लेख या विभावना। तो दसवें का सही विकल्प बताना है क्या होगा? तो यहाँ पर जो दसवें का सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, उल्लेख किया गया है ये। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है ग्यारह, निम्न में से कौन सा युग्म गलत होगा? तो यहाँ पर कुछ युग्म आपके समक्ष दिए गए हैं। पहला युग्म है दांत काटी रोटी, गहरी मित्रता, जलती आग में घी डालना, क्रोध को और भड़काना, बाहाँ पकड़ना, सहारा देना, धज्जियां उड़ाना, समझाना। तो ग्यारहवें का सही विकल्प कौन सा होगा? तो जो विकल्प डी है धज्जियां उड़ाना, इसका जो तात्पर्य अर्थ समझाना नहीं होता है, बेइज्जती करना या निराश करना, इसी प्रकार इसका तात्पर्य निकलता है। बाकी जो दांत काटी रोटी, ये गहरी मित्रता होता है, बिल्कुल सही है। फिर जलती आग में घी डालना, क्रोध को और भड़काना, ये हो जाता है। फिर है बाहाँ पकड़ना, तो इसका तात्पर्य निकलता है सहारा देना। बाकी सभी विकल्प सही हो जाएंगे, जो विकल्प डी है ये यहाँ पर गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं बारह, इसमें पूछा गया है व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध होगा? विकल्प में है तदुपरांत, खुराक, उच्छ्वास या अंजलि। तो बारह का सही विकल्प बताइए क्या होगा?
तो यहाँ पर बारह का सही विकल्प हो जाएगा सी, उच्छ्वास। व्याकरण की दृष्टि से जो शब्द शुद्ध होगा तो वो विकल्प सी होगा। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है तेरह, इसमें पूछा गया है छली शब्द का विलोम क्या होगा। तो जो छली है, छल देने वाला, इस शब्द का विलोम बताना है। तेरह का कौन सा होगा? यहाँ पर आपको दो ही विकल्प दिखा देता हूँ और आगे और भी दिखा देता हूँ, रुकिए। निश्चल, छलवा, धोखेबाज या तेजवान। तो बताना है यहाँ पर सही विकल्प क्या होगा छली का। तो ये हो जाएगा विकल्प सी, धोखेबाज। चौदह का, तेरह का सही विकल्प सी नहीं होगा मित्रों, रुकिए फिर से बता देता हूँ। ये था आपका छली शब्द का विलोम। तो छली शब्द का विलोम ये हो जाएगा निश्चल, अर्थात जो कोई छल नहीं करता है, छल से होता है तात्पर्य जो छल करने वाला उसे छली कहा जाता है, और जो निश्चल होता है वो किसी प्रकार का छल नहीं करता है। तेरह का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है चौदह, कौन सा शब्द भिन्न अर्थ और प्रकृति का है? विकल्प में है आपदा, विपदा, इलम या मुसीबत। तो चौदह का सही विकल्प बताइए क्या होगा। तो ये हो जाएगा विकल्प सी, इलम। जो इलम शब्द है ये भिन्न अर्थ और प्रकृति का है। बाकी आपदा, विपदा या मुसीबत ये तीनों ही एक ही प्रकृति या एक ही अर्थ के हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर पंद्रह, चिदम्बरा किसकी रचना है? विकल्प में है जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी, निराला या सुमित्रा नंदन पंत। तो पंद्रह का सही विकल्प बताइए क्या होगा। तो यहाँ पर जो पंद्रह का सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प डी, सुमित्रा नंदन पंत की रचना हो जाएगी। यहाँ से आपसे एक प्रश्न पूछ लेता हूँ मैं, आपको बताना है कि यहाँ पर जो चार विकल्प दिए गए हैं इनमें से किसी एक की रचना है कामायनी, तो बताना है वो किसकी रचना होगी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं सोलह। इसमें पूछा गया है खलनायक में कौन सा समास है? विकल्प में है कर्मधारय, अव्ययीभाव, तत्पुरुष या बहुव्रीहि। तो सोलह का सही विकल्प कौन सा होगा? तो सोलह का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, कर्मधारय। जो खलनायक है इसमें कर्मधारय समास का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न है सत्रह, अर्थ के आधार पर वाक्य नहीं है। तो बताना है कि जो अर्थ के आधार पर वाक्य कौन सा नहीं है। तो यहाँ पर जो सत्रह का सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प सी, देशवाचक। जो देशवाचक है ये अर्थ के आधार पर वाक्य नहीं होगा। बाकी इच्छावाचक, प्रश्नवाचक, आज्ञावाचक ये सभी ही अर्थ के आधार पर वाक्य होंगे।
अगला जो प्रश्न है अठारह, इसमें पूछा गया है लेखक और उसकी कृति के युग्म में कौन सा युग्म गलत होगा। चलिए देख लेते हैं। अंधा युग ये बताया गया है लक्ष्मी नारायण लाल का, फिर अंधा युग नहीं अंधा कुआं। चलिए अंधा युग निकल ही गया है तो आप बताइए जो अंधा युग है ये किसकी रचना होगी। ठीक है, इस रचना के रचनाकार का नाम आपने बताना है। फिर है चक्रव्यूह, तो ये बताई गई है लक्ष्मी नारायण मिश्र की। फिर है बिना दीवारों के घर, ये मनु भंडारी की बताई गई है। और सफ़ेद कौवा ये मंजुल भगत की बताई गई है। तो बताना है इनमें से कौन सा असंगत है। तो जो अठारह का यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प बी, जो चक्रव्यूह है यह लक्ष्मी नारायण मिश्र की रचना नहीं होगी। बाकी सभी रचनाएं अंधा कुआं लक्ष्मी नारायण लाल की हो जाएगी, बिना दीवारों के घर मन्नू भंडारी की रचना हो जाएगी और सफ़ेद कौवा मंजुल भगत की रचना हो जाएगी। अगला प्रश्न भी मिलान वाला ही है, तो चलिए देख लेते हैं कौन सा यहाँ पर सही नहीं है। भारतेंदु हरिश्चंद्र प्रेम सरोवर इनकी रचना है। इसके पश्चात पूछा गया है राधा कृष्ण दास भारत मासा इनकी रचना बताई गई है। फिर है श्रीधर पाठक साकेत इनकी रचना बताई गई है। और फिर जो महादेवी वर्मा है दीपशिखा इनकी रचना बताई गई है। तो चलिए बताइए यहाँ पर कौन सा सही नहीं होगा। तो जो उन्नीस में सही रचना नहीं होगी तो वो विकल्प सी हो जाएगी, जो श्रीधर पाठक है साकेत इनकी रचना नहीं होगी। बाकी प्रेम सरोवर भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना हो जाएगी, भारत बारामासा राधा कृष्ण दास की रचना हो जाएगी और जो दीपशिखा है महादेवी वर्मा की रचना हो जाएगी। अगला प्रश्न है बीस, इसमें पूछा गया है समास का विलोम क्या होगा। विकल्प में है व्यास, त्याग, राजा या नाराज। तो यहाँ पर जो बीस का सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प ए, समास का विलोम व्यास हो जाएगा। अगला प्रश्न है इक्कीस, इसमें पूछा गया है जानकी मंगल किसकी रचना कृति है। विकल्प में है कालिदास, तुलसीदास, महादेवी वर्मा या देव। तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा जानकी मंगल, ये आपकी हो जाएगी तुलसीदास की रचना, बी सही विकल्प हो जाएगा। अगला प्रश्न है बाईस, तद्भव और उसके तत्सम का कौन सा मेल गलत हो जाएगा। विकल्प में है बहन भगिनी, पत्थर पर्ण, अकेला सबल, दोना द्रोण। तो बाईस का कौन सा विकल्प सही नहीं होगा। तो यहाँ पर जो विकल्प सी है अकेला सबल, ये सही नहीं होगा। बाकी बहन भगिनी सही है, पत्थर पर्ण सही है, दोना द्रोण ये सही होंगे।
अगला प्रश्न है तेईस, चौपाई छंद में कितनी मात्राएं होती हैं? विकल्प में है सोलह, सत्रह, चौदह या पंद्रह। तो तेईस का सही विकल्प कौन सा होगा? तो तेईस का सही विकल्प हो जाएगा विकल्प ए, सोलह। चौपाई में सोलह मात्राएं या छंद होती हैं। अगर कई बार पूछा जाए चौपई, अगर चौपई में पूछा जाए कितनी मात्राएं होती हैं तो ये हो जाएंगी पंद्रह। अगर पाई लगा दिया जाए तो ये हो जाएंगी सोलह। ठीक है, इसका भी विशेष ध्यान रखिए। अगला प्रश्न है चौबीस, बच्चा सो रहा है वाक्य में वाच्य होगा। विकल्प में है दंत्यवाच्य, कृतवाच्य, भाववाच्य या कर्मवाच्य। तो बताना है चौबीस का सही विकल्प कौन सा होगा? तो विकल्प भी यहाँ पर सही हो जाएगा। वीडियो के अंत में आपने बताना है कि आपके तीस प्रश्नों में से कितने सही हुए हैं। ठीक है, सभी इसका उत्तर बताइएगा। अगला प्रश्न है पच्चीस, इनमें से कौन अमृत का पर्याय है? विकल्प में है शुद्धि, अवज, सुधा या असी। तो पच्चीस का यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो विकल्प सी हो जाएगा, जो सुधा अमृत का पर्याय या पर्यायवाची शब्द होता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर छब्बीस, उज्ज्वल में उपसर्ग है, तो बताइए उज्ज्वल में कौन सा उपसर्ग होगा? विकल्प में है आपके समक्ष उत, उज, उच्च या उप। तो जो छब्बीस का सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प ए, उत। उत उज्ज्वल में उपसर्ग है। बाकी है सत्ताईस, जो छाती के बल चलता है उसके लिए एक शब्द बताइए क्या होगा? विकल्प में है उरग, राधा, सालग या प्रत्यक्षु। तो सत्ताईस का यहाँ पर सही विकल्प क्या होगा? तो ये हो जाएगा विकल्प ए, उरग। अर्थात उरग का तात्पर्य होता है छाती, तो जो छाती से चलने वाला हो उसे उरग कहा जाता है। उदाहरण के लिए मगरमच्छ, छिपकली इत्यादि। अगला प्रश्न है अट्ठाईस, कहानी में कौन सा प्रत्यय होगा? विकल्प में है आनी, नी, अनी या नीय। तो अट्ठाईस का सही विकल्प बताइए क्या होगा? तो जो यहाँ पर अट्ठाईस का सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प ए, कहानी में आनी प्रत्यय होगा। तो यहाँ पर फिर से बता देता हूँ आपको, कई बार बताया है, जो उपसर्ग होता है वो आगे लगता है, जैसे उज्ज्वल में उत ये उपसर्ग है, और जो प्रत्यय होता है ये प्रत्यय अंत में लगता है, जैसे कहानी में अंत में आने की ध्वनि आ रही है, ये प्रत्यय हो गया। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं उनतीस, इसमें पूछा गया है इनमें से कौन सा शब्द प्राणीवाचक संज्ञा है? विकल्प में है लड़का लड़की, माता पिता, भाई बहन, उक्त सभी।
यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा विकल्प डी, उक्त सभी प्राणीवाचक संज्ञा होंगी, लड़का लड़की, माता पिता, भाई बहन। अगला और अंतिम प्रश्न है आज का, अद्भुत रस का स्थायी भाव है, जुगुप्सा, निर्वेद, विस्मय या रति। तो तीस का सही विकल्प बताइए क्या आएगा। तो यहाँ पर तीस का सही विकल्प हो जाएगा विस्मय। अद्भुत रस का स्थायी भाव होगा विस्मय। तीस का सही विकल्प सी हो जाएगा। तो चलिए ठीक है, अब वीडियो का समापन कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।